Learning market Manish में आज हम निफ्टी और बैंक निफ्टी का कल का डिस्कशन करेंगे। कल बैंक निफ्टी की एक्सपायरी है, उसका भी डिस्कशन कर लेंगे एंड ये समझने की कोशिश करेंगे कि कल मार्केट का बिहेवियर कैसा रह सकता है। प्लस हमने आज क्या डिस्कस किया था वो समझ लेंगे एंड ये देख लेंगे कि आ, कौन से ऐसे मेजर स्टॉक्स हैं जो इंडेक्स में मूवमेंट क्रिएट कर सकते हैं। तो चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। और आप लोगों ने नोटिस किया होगा आज मार्केट सुबह में तो एक बार के लिए तो फर्स्ट एक सात सौ पॉइंट ऊपर लगा, फिर एक सर्टेन पॉइंट पे ओपन हुआ, मैंने उसी समय इमीडिएटली ग्रुप में डाला कि फ्रेश लॉन्ग अवॉइड करिए। वहाँ से क्या टूटा, फिर रिकवरी हुई। रिकवरी के समय मैंने स्टॉप लॉस बोल दिया कि भाई जो भी शॉर्ट में है स्टॉप लॉस लगा लो ट्रेलिंग वाला। फिर वहाँ से मार्केट बाउंस किया एंड फिर वहाँ से वापस टूटा। एंड टुवर्ड्स द एंड भी यही हुआ। मेरे को लगा, मतलब एक्चुअली क्या हुआ, मैं हमेशा ना सिंथेटिक फ्यूचर ट्रैक करता रहता हूँ। मैंने नोटिस किया सिंथेटिक फ्यूचर में अचानक से एक बहुत मेजर चेंज आया। मतलब पहले वो पंद्रह सोलह पॉइंट प्रॉफिट, पहले पंद्रह बीस पॉइंट वो डिस्काउंट में चल रहा था, दस पॉइंट डिस्काउंट में चल रहा था, फिर पंद्रह पॉइंट वो पॉजिटिव हो गया, फिर अचानक से एकदम प्रीमियम नेगेटिव हो गया विद इन वन कैंडल। मैंने इमीडिएटली ग्रुप में मैसेज डाला कि या तो टू टू फिफ्टी फाइव के नीचे या टू सेवेंटी फाइव के ऊपर ये मूव दे सकता है, उसको छोड़ के हीरो जीरो अवॉइड करिए। टू <laughs> जब तक मैंने पेस्ट किया, डाला वहां पे, तब तक तो वो टूटना ही चालू हो गया था। And within a blink of eye nineteen two fifty piece है, पाँच रुपये से पच, पचास चला गया एंड फिर वो सिक्सटी के आसपास जाके अभी फोर्टी फाइव पेंट किया। तो भयंकर मूव था मतलब। और आज इतनी वॉलेटिलिटी थी ना, मैं सच बताता हूँ, एज एन ऑप्शन सेलर इतना बर्दाश्त करना मुश्किल हो गया है। मतलब आप लोगों को लगेगा सर क्या ही बकवास करते हो आप, लेकिन दिक्कत है, मतलब पैसे बन रहे हैं लेकिन इतना स्ट्रेस लेके पैसा बनाने से ना कभी कभी फील होता है। और बात यह है जिस दिन तो, तो डे एंड पे पता चलता है ना कि बना है। प्रॉब्लम तो यहाँ पे है कि डे एंड पे पता चलता है कि चलो ठीक है कुछ पैसे बन गए, बट डे के ड्यूरिंग द डे तो आप लेफ्ट राइट एंड सेंटर हो रहा है आपके संग, मार्केट आपको रुला रहा है, राइट। तो उस समय क्या करोगे, पैनिक में रहोगे। एनीवेज चलिए देख लेते हैं डिस्कशन क्या था, उसके बाद हम आएंगे कि कल कल क्या डिस्कशन रहेगा। तो चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। हाँ, सो जो मैंने बताया जैसे ही आ, मैंने नौ आठ पे ही market is opening at resistance, fresh long trades can be avoided in the beginning, clear था। और उसके बाद लेवल्स और हमारे थे क्या क्या ये देख लेते हैं ना। तो मैंने ये लिखा था कि 170 से अगर रिवर्स कर रहा होगा तो आप स्मॉल स्टॉप लॉस प्लेस कर सकते प्ले कर सकते हैं and upside resistance is at 19230। अब आप नोटिस करो 19230 के पास ही ये ओपन हुआ है, फर्स्ट कैंडल वहीं पे ओपन हुआ एंड वहीं से टूटना चालू हुआ एंड सेकंड कैंडल से ये रिवर्सल जहां हमने प्ले करने का डिस्कस किया था उधर के पास आ गया एंड 110 के नीचे हमने डिस्कस किया था मूव मिल सकता है, वो मूव मिला। फिर उसके बाद इसी तरह से था एंड फिर मैंने यहाँ पे ना स्टॉप लॉस भी बता दिया था कि भाई आप लोग ले लेना है स्टॉप लॉस एंड उस स्टॉप लॉस का देखो क्या मूव मिला है अपसाइड का भी। और मैंने हाँ तो ठीक है, डिपेंड करता है। अच्छा, बैंक निफ्टी का क्या था, बैंक निफ्टी का भी यही था कि फोर्टी थ्री थाउजेंड के ऊपर आप स्टॉप लॉस शेयर करते जाइए, डाउन साइड में फोर्टी थ्री थाउजेंड के नीचे forty two seven eight fifty तक मूवमेंट मिल सकता है। और बैंक से क्रूशियल लेवल्स हमने डिस्कस करे थे तो इसमें ठीक है, ठीक ठाक मूवमेंट मिला है थोड़ा बहुत।
फिर फिन निफ्टी हमने डिस्कस किया था टू सेवेंटी फाइव और टू ट्वेंटी। नाउ हुआ क्या, ये ऊपर गया, फिर उसके बाद वो वही है, और फिर हमने ये भी किया था टू सेवेंटी फाइव से अगर रिवर्स कर रहा है उस रिवर्सल को भी प्ले कर सकते हैं, तो ये भी अच्छा खासा रिवर्सल दिया, बीच में तो टू हंड्रेड तक चला गया था, तो ठीक है, जिसने जिसका जैसे जैसे फ़ायदा उठाया वो उसके ऊपर है। और मेरा काम यही रहता है कि गाइड करते रहूँ live market में, ठीक है। और फिर मैंने ये लिखा भी था कि होप सुबह के ट्रैप से बच गए होंगे, उसके बाद फिर मैंने फ्रेश लेवल दे दिए थे कि इनके बाहर ही अब ट्रेड्स बनेंगे, एंड जब भी बाहर जा रहे थे तो अच्छे ट्रेड्स बन रहे थे, डिपेंडिंग किसने लिया हो। एंड उसके बाद ट्वेल्व फोर पे मैंने डाला था यहाँ पे कि नाइनटीन थाउजेंड नाइन्टी के पास स्टॉप लॉस ले लो, वहाँ से देखिए ना साठ पॉइंट ऊपर मूव किया मार्केट, नहीं इसको स्टॉप लॉस लेता फंसता। सेम चीज़ मैंने बैंक निफ्टी में डाला था, डाला था बैंक निफ्टी में मैंने थ्री नाइन फोर्टी का डाला था। अब बताओ अगर आप वहाँ नहीं लेते तो फोर्टी थ्री वन हंड्रेड पे जाके स्टॉप लॉस लेते और क्या करते, या कैपिटल जीरो करते, दो ही चीज़ होता है। तो सही टाइम पे स्टॉप लॉस लेना भी जरूरी है। इवन फिर निफ्टी का भी टू थर्टी पे डाला था, टू थर्टी के बाद वो भी अच्छा मूव किया है, तो सही टाइम पे लेना जरूरी है। एंड ये जो मैं बता रहा था लास्ट वाला टू फिफ्टी वन वाला, तो कि इसके नीचे ही अब आएगा, जैसे ही लिखा यार, मतलब दो मिनट भी मिल जाता ना तो काफ़ी व्यूअर्स का फायदा उठा पाते, बट टाइम ही नहीं मिला। हाँ, अब क्रेडिट लेने के लिए तो कोई और यूट्यूबर रहता तो जरूर क्रेडिट ले लेता कि अरे देखो मेरा बोला हुआ ऐसा हुआ, मेरा बोला हुआ ऐसा हुआ, बट मैं जानता हूँ मैंने जैसे ही लिखा इमीडिएटली अगर वो टूट गया है तो पढ़े ही कितने लोगों को समय, सौ दो सौ पाँच सौ लोग, ठीक है। तो ठीक है, अब जो मिला वो अपना, बाकी सब सपना वाला हिसाब है, ठीक है, तो उस हिसाब से रखिएगा। एनीवेज चलिए आगे का डिस्कशन, कल का डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। बट उसके पहले ना मैं आपको एक क्रिप्टो प्लेटफॉर्म पे एक क्रिकेट कॉन्टेस्ट चल रहा है उसके बारे में बता देता हूँ, उसको आप देख लीजिए एंड उसके बाद हम अपना डिस्कशन कंटिन्यू करते हैं। लास्ट दो तीन दिनों में आप लोगों ने बहुत क्रिप्टो में इतना मूवमेंट आया है एंड इतना बज आया है, ये वो बिटकॉइन इतना इतना परसेंट शूट कर गया, ये सब आप लोगों ने सुना होगा, राइट। तो ये बेसिकली हुआ क्यों, एक्चुअली हुआ क्या है कि अभी ना आ, कुछ ईटीएफ्स को अलाउ किया गया है यूएस में to function as a normal investment product. तो अब क्या हो गया है कि जैसे हमारे इंडेक्स के ईटीएफ्स होते हैं, इस तरह से क्रिप्टोज के ईटीएफ भी अब आ सकते हैं। तो उसी कारण क्या हुआ, दुनिया भर में सारे क्रिप्टोज अच्छा रैली किए। एंड क्रिप्टोज का एक चीज है, जब वो शूट करते हैं ना तो दस दस पंद्रह पंद्रह परसेंट तो ऐसे ही मजाक मजाक में शूट कर जाते हैं। तो उनके लिए एक चीज का रहता है हमेशा कि उनके यहाँ चूंकि सप्लाई लिमिटेड है तो डिमांड अगर कभी भी क्रिएट हुआ तो वो शूट बहुत फास्ट करते हैं एंड वो फिर क्या है, काफी इन्वेस्टर्स को अच्छा रिवॉर्ड भी दे देते हैं। एंड ऑफ लेट कुछ क्रिप्टोज जैसे बिटकॉइन, एथेरियम, ये सब जो हो गए ना, ये थोड़े स्टेबल भी हुए हैं। तो स्टेबल होने से फर्क क्या पड़ा, स्टेबल होने से फर्क ये पड़ा कि जैसे इक्विटी में लेस वॉलेटिलिटी है, अगर ये भी लेस वॉलेटाइल रहते हैं तो लोगों को इंटरेस्ट आने लगता है। तो अभी कैसा है ना कि काफ़ी लोगों का नेगेटिव बायस भी है क्रिप्टो को लेके, वो ठीक है, आप नेगेटिव बायस रख सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जहां आप डाइवर्सिफिकेशन ऑफ एसेट की बात करते हैं, इतना सारा एसेट होता है और हम दुनिया में डी डॉलराइजेशन और ये सब की बातें कर रहे हैं, तो इस तरह का जो इन्वेस्टिंग की बात होती है ना, जहाँ पे आप थोड़ा डाइवर्सिफिकेशन रखेंगे तो उसमें हेल्प करता है। एंड क्रिप्टो को भी ऐसे डाइवर्सिफिकेशन इंस्ट्रूमेंट आप यूज कर सकते हैं कि जैसे आपका मान लीजिए इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो एक लाख का है, तो हजार डेढ़ हजार रुपये क्रिप्टो में भी रखा जा सकता है। क्या होगा जब वो रिटर्न देगा, कभी हो सकता है कोई क्रिप्टो आपका डबल भी हो जाए। तो उस तरीके से ओपन थॉट प्रोसेस है। यस, ऑब्वियस बात है, आपका टोटल इन्वेस्टमेंट मान लीजिए ज़्यादा नहीं है तो मत करिए, और चूंकि ये रिस्की एसेट क्लास है इसीलिए इसमें रिटर्न भी हमेशा ज़्यादा होता है। एनीवेज, तो मैं अभी ना आपको एक प्लेटफॉर्म के बारे में बताऊंगा, OKX। OKX एक थोड़ा नया तरह का प्लेटफॉर्म है जहाँ पे क्रिप्टो की इन्वेस्टिंग, trading सब कुछ होती है, आप उसको कर सकते हैं। एंड यहाँ पे आप हर तरह की क्रिप्टो को खरीद भी सकते हैं, आपको ट्रेड करना है तो आप ट्रेड भी कर सकते हैं। इसमें मोबाइल ऐप भी है इनका, डेस्कटॉप ऐप भी है, आप क्रोम का एक्सटेंशन भी डाउनलोड कर सकते हैं। इनके अभी एक कॉन्टेस्ट चल रहा है, कॉन्टेस्ट में चल रहा है basically crypto crypto cricket world cup, ऐसा करके इनका एक प्लेटफॉर्म वो चल रहा है, जिसमें आप क्या कर सकते हैं, आप चाहें तो अपना, आपको अगर इंटरेस्ट हो तो आप अपना ये एनएफटीज को परचेज भी कर सकते हैं। एंड क्रिप्टो रिलेटेड जो क्रिकेट के एनएफटीज होंगे उनको फिर आप बाई एंड सेल इन प्लेटफॉर्म पे कर सकते हो। एंड क्रिकेट वर्ल्ड कप का कैंपेन में आपको काफ़ी एनएफटीज अर्न करने को भी मिलेगा एंड काफ़ी टोकन्स भी अर्न करने को मिलेगा। तो आपको करना क्या होगा, पहले तो OKX का जो वॉलेट है उसके थ्रू एनएफटी, डीफाई और ये सब में आप पहले चेक कर लीजिएगा। फिर कुछ कुछ टास्क रहेंगे आपके पार्टनर डैप्स वगैरह पे, OKX वॉलेट के अंदर ही वो सब टास्क को कर लीजिएगा। एंड उसके बाद कुछ फ्रेंड्स को इनवाइट कर लीजिएगा। तो उससे क्या होगा, जैसे ही आप इनवाइट करते हैं आप कुछ एनएफटीज अर्न कर पाएंगे। एंड एनएफटीज क्या होते हैं, नॉन फंजिबल टोकन, जिनको आप इन फ्यूचर चाहे तो आप सेल भी कर सकते हैं, तो वो आपको एक एडवांटेज रहेगा। एंड जो क्रिकेट टीम की एनएफटीज मिलेगी उसको आप रख के रखिएगा, उसको इन फ्यूचर आपको अभी कभी लगा तो या तो अपना एज ए ट्रॉफी रख के रखिए उस एनएफटी को, या फिर आप अपने उसको चाहे तो आप उसको बेच भी सकते हैं। तो वो आपके ऊपर है कि आपको उसका क्या करना है, लेकिन रिवॉर्ड जो मिल रहा है उस रिवॉर्ड्स को आप देखिए एंड उसको जरूर रखिए, क्योंकि उससे फायदा होगा आपको। एंड ये ध्यान रखिए कि ये अभी फिफ्थ नवंबर तक ही चलेगा आपका, तो आप उसको करके देखिएगा। uh, मैं डिटेल पूरा डिस्क्रिप्शन में छोड़ दूंगा, एक बार चेक कर लीजिएगा उसको। अच्छा, ये जो अवार्ड्स है ना, इसमें अगर जो टॉप थ्री टीम्स रहेंगी उनका एनएफटीज अगर आपके पास है तो आपके लिए ना additional rewards up to two lakh dollars भी है। तो वो कुछ गेम्स का कॉन्टेस्ट है, उस हिसाब से रहेगा, वो आप देख लीजिएगा, डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में रहेंगे, चेक कर लीजिएगा। चलिए अब आते हैं अपने नॉर्मल डिस्कशन पे, और कल के लिए क्या डिस्कशन रहेगा वो देख लेते हैं। इन काफ़ी लोग ना telegram channel का लिंक पूछते हैं, देखिए लिंक डिस्क्रिप्शन में रहता है, ज्वाइन करना है कर सकते हैं, नहीं करना है मत करिए, लेकिन कोई फेक चैनल मत ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि हमारा चैनल सर्च करके मिलेगा नहीं। तो यूट्यूब हमारे नाम से बहुत सारे फेक चैनल चलते हैं टेलीग्राम पे, जो डिस्क्रिप्शन वाला लिंक है उसी से अगर ज्वाइन करेंगे तो वही जेन्युइन चैनल है, बाकी किसी में जाएंगे कोई स्कैम कर लेगा, कोई आपको लूट लेगा, फिर मेरे पास रोने मत आइएगा, ठीक है। एनीवेज चलिए अब आते हैं कल के लिए क्या डिस्कशन रहेगा। देखिए एवरेज क्लोजिंग आई है नाइनटीन थाउजेंड एट्टी की, ठीक है, 19,080 के पास आया है। और कल के वीडियो में मैंने 230 का डिस्कस किया था कि मोमेंटम 230 तक तो जा सकता है, उसके आगे जाने में दिक्कत आएगी। तो अभी के लिए क्या लेवल्स रहेंगे, देखिए अभी के लिए लेवल सिंपल रखते हैं हम लोग, ठीक है। 19,070 नीचे का, 19,110 ऊपर का। काफी लोग बोलेंगे सर 10 पॉइंट नीचे एंड 40 पॉइंट ऊपर क्यों बोल रहे हो, अब दिख वही रहा है तो मैं क्या करूं, ठीक है। तो सिंपल से रखिए इसको, क्यों? क्योंकि देखिए क्या है, अभी जो फॉरेन इंस्टीट्यूशंस है ना वो कोर सेलिंग मोड में है। अब आप लोग बोलेंगे सर ऐसा क्यों? देखिए कुछ कुछ चीज़ें होती हैं जिससे थोड़ा बहुत इफेक्ट नेगेटिव साइड में जाता है। जैसे आज सुबह सुबह का जो फ्लैश न्यूज़ था वो था कतर एयरवेज पे गवर्नमेंट ने 57,000 करोड़ का टैक्स नोटिस डाला है जीएसटी का। नाउ कल जो भी है, कतर से हमारा डिस्प्यूट अभी स्टार्ट हुआ है, ये वो सब चीज़ ठीक है, बट पता है क्या, ये सबसे ना जो फॉरेन इन्वेस्टर्स रहते हैं ना तो उनको क्या दिक्कत रहता है, उनको रहता है कि भाई कल मेरे से कुछ इशू हुआ तो फिर मेरे ऊपर भी टैक्स टेररिज्म चालू हो जाएगा। तो ये एक प्रॉब्लम है। एक बार ब्रिटेन से कुछ इशू हुआ था तो वोडाफोन को रगड़ दिया गया था, वो कंपनी ऐसी खत्म हुई कि आज तक वो कंपनी खत्म ही है, राइट। सिमिलरली अभी गे, गेमिंग्स को बंद करना था तो यही किया गया, सॉरी बेटिंग ऐप्स को, तो बेटिंग बोल रहे हैं सॉरी, मतलब ड्रीम इलेवन टाइप के ऐप को सबको रगड़ दिया गया, ठीक है। तो इस तरीके से अगर आप करोगे अन मतलब पुराना हिसाब का बैक कैलकुलेशन करके अगर आप डालोगे ना नोटिस वगैरह, तो क्या होता है लोग थोड़ा परेशान हो जाते हैं। अब जैसे कतर एयरवेज का जो 57,000 करोड़ का नोटिस है, को, कोई फर्क नहीं पड़ता है, वो ऑब्वियस बात है इंडिया में लीगल प्रोसेस है, इंडिया में लीगल प्रोसेस के थ्रू जाना पड़ता है, बट उससे क्या कॉम्प्लिकेशन आता है, ये सब ना नेगेटिव माइंडसेट क्रिएट करता है फॉरेन इन्वेस्टर्स के लिए, जो कि ये सोचते हैं कि भाई फिर हम क्यों ही इन्वेस्टमेंट करें। और एक चीज़ ध्यान रखिएगा, कैनेडियन पेंशन फंड के संग जो हुआ था उस समय मार्केट क्यों बियरिश हो गया था, कैनेडियन फंड पेंशन फंड बेचे जा रहे थे, बेचे जा रहे थे, बेचे जा रहे थे, आप देख लो क्या हाल हुआ, ठीक है। अभी कतर और Abu Dhabi investment trust, basically UAE वाले, इनका बहुत इन्वेस्टमेंट है इंडिया में, जरूरत पड़ेगा ये भी बेचना चालू करेंगे, नहीं संभाल पाएंगे आप, क्योंकि टैक्स टेररिज्म करके। हाँ आप ये कह सकते हैं कि जो हमको कुछ ना कुछ एक्शन लेना चाहिए, लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, कुछ ना उसका प्रोसीजर होता है, आप इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में जाइए, ये जाइए, वो जाइए, बट आप उस कंट्री को जबरदस्ती टैक्स टेररिज्म के नाम में मत परेशान करिए। तो उससे क्या होता है ना, थोड़ा नेगेटिव सेंटिमेंट पड़ता है। ऑल्दो इस तरह का मूव करना चाहिए, हार्ड लाइन डेमोक्रेसी रखनी चाहिए, कभी कोई इस तरह क्रिएट हो इशू तो सामने वाले को मुंह तोड़ जवाब देना चाहिए, बट मुंह तोड़ जवाब का और भी तरीका होता है, ठीक है। तो, <laughs> तो ठीक है, एनीवेज अभी तो जो चल रहा है चलने देते हैं। हाँ, लेकिन इसके कारण क्या है ना कि माइंडसेट थोड़ा सा ना अभी एफ आई एस का अलग हो गया है, एंड वो इसीलिए जम के बेचना है।
और वो चाहते हैं कि आप बाउंस क्रिएट करिए, आप ले जाइए मार्केट के ऊपर, वो खुशी से ले जाने देंगे आपको, एंड फिर बेचेंगे, फिर ले जाइए ऊपर, फिर बेचेंगे, फिर ले जाइए ऊपर, फिर बेचेंगे। अभी वही चल रहा है, ठीक है। तो यहाँ ध्यान क्या रखना है अपने को, 19,070 नीचे का लेवल, 19,070 के नीचे अगर मार्केट टिका तो एक आपको शार्प डाउन मूव मिल सकता है टुवर्ड्स 19,000। 19,000 भी टूटा तो और आपको शार्प डाउन मूव और नीचे मिल सकता है देखने को, तो ध्यान रखिएगा। 19,070 के नीचे मार्केट 19,000, 19,000, 18,940 तक मूव करता हुआ दिखाई दे सकता है। अपसाइड में क्या ध्यान रखना है, 19,110 का लेवल क्रूशियल रहेगा। 19,110 के ऊपर मार्केट मूव किया तो 19,170 तक फर्स्ट लेवल इजीली पॉसिबल है। कुछ और रहा तो मैं live market में जरूर अपडेट कर दूंगा। ऑप्शन डेटा देखते हैं। ऑप्शन डेटा क्या कहेगा आपको, ऑप्शन डेटा ये कहेगा कि 19,000 पे कॉल राइटर्स कुछ कम हुए हैं, बट 19,100 पे 19,050 पे अच्छे खासे कॉल राइटर्स बैठे हुए हैं, ठीक है। और 19,150 वगैरह सब पे तो अच्छे खासे कॉल राइटर्स हैं ही। अब ये पैनिक में कब आएंगे, जब 19,110 के ऊपर मार्केट निकलेगा ना, तब इनको पैनिक होगा 19,000 से लेकर 19,150 तक वालों को, तब ये क्या एग्जिट करना चालू करेंगे। डाउन साइड में अगर देखेंगे तो 19,150 पे देखिए ओआई कम हुई है, बट 19,100 पे अच्छी खासी ओआई है विथ 1,40,000 कॉन्ट्रैक्ट, 73 पॉइंट्स प्रीमियम के साथ। अगर किसी कारण से 19,070 के नीचे मार्केट टिका ना, तो फिर क्या होगा, सेलिंग प्रेशर इनमें भी आएगा, थोड़ा सा और डिप देखने को मिल सकता है। बैंक निफ्टी में आते हैं। अब बैंक निफ्टी का क्या ध्यान रखना है, अब देखिए बैंक निफ्टी टूटा तो अच्छा खासा, ठीक है, एवरेज क्लोजिंग 840 के पास की आई है, हम लोग को ज़्यादा कुछ करना नहीं है, सिंपल सा लेवल मार्क करके रखेंगे। सिंपल सा लेवल ये मार्क करके रखेंगे 42,800 नीचे में, एंड ऊपर में हम मार्क करके रखेंगे 43,000, या तो 42,800 मार्केट तोड़े, 42,800 मार्केट तोड़ेगा तो 42,650, 42,400 तक डोर ओपन हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। 42,800 के नीचे मार्केट अगर टिका तो 42,650, 42,400 तक डोर ओपन हो जाएगा, पॉसिबिलिटी है, देखते हैं क्या होता है। अपसाइड में क्या लेवल ध्यान रखना है, अपसाइड में लेवल ध्यान रखना है कि 43,000 के ऊपर निकला तो जितने शॉर्ट्स आज क्रिएट हुए ना सब शॉर्ट कवरिंग में जाएंगे। एंड कल भी जो मार्केट में अपसाइड मोमेंटम लास्ट में आया था वो बैंक एक्स की एक्सपायरी के कारण ही आया था, क्योंकि फिर क्या है बैंक निफ्टी में शॉर्ट कवरिंग कराना ईजी हो जाता है। तो फिर क्या है 43,000 के ऊपर शॉर्ट्स काफी कटेंगे, फिर आपका 43,200, 250 तक मूवमेंट ईजी हो जाएगा, 150, 200, 250 ईजी मूवमेंट मार्केट के लिए पॉसिबल है अगर 43,000 के ऊपर हम टिके तो। एंड live market में कुछ चेंजेस हुए लेवल्स में तो मैं अपडेट जरूर कर दूंगा। डाउन साइड में क्या देना है, 42,800 का लेवल, 42,800 के नीचे मार्केट आपको एक मूव दे सकता है जो कि आपको 42,650, 42,500, 400 तक लेके जा सकता है। ऑप्शन डेटा देख लीजिए, ऑप्शन डेटा क्या कहता है, ऑप्शन डेटा कहता है अच्छा, मैंने जो क्रिप्टो प्लेटफॉर्म का ऐड किया है ना, तो वो कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करने के लिए किया है, तो उस हिसाब से देखिएगा, ठीक है। आ, हाँ, फोर्टी, ये क्या ध्यान रखना है इसमें, फोर्टी टू एट हंड्रेड ना, forty two eight hundred, forty two nine hundred, ये सब जो आप देख रहे हैं ना, इसमें कॉल राइटिंग जम के हुई है, बड़ी क्वांटिटीज़ है, राइट। अब ये फोर्टी थ्री थाउजेंड के ऊपर निकलेगा ना तभी ये पैनिक में आएंगे, उसके पहले ये नहीं आने वाले। डाउन साइड में लेकिन देखेंगे तो फोर्टी थ्री थाउजेंड पे टू हंड्रेड टेन पॉइंट प्रीमियम के संग one lakh fifty two thousand contracts है। अब क्या है, जैसे ही फोर्टी थ्री थाउजेंड के नीचे जाएगा ये one lakh fifty thousand contract at risk, forty two nine hundred वाले भी एट हंड्रेड वाले भी इमीडिएटली एट रिस्क आएंगे। बड़ा क्वांटिटी है इसलिए शार्प डाउन मूव ट्रिगर करके देंगे, तो इसके लिए केयरफुल रहिएगा थोड़ा सा। मेजर बैंकिंग चार्ज जिनके कारण बैंक निफ्टी में बड़े मूवमेंट्स होते हैं। एच डी एफ सी बैंक खुला ऊपर पूरा नीचे टान दिया, जब तक ये फोर्टीन एट्टी के नीचे है तब तक बायस नेगेटिव साइड का ही रहेगा। फोर्टीन एट्टी के ऊपर नेगेटिव साइड का बायस रखना बेवकूफ़ी होगी। आईसीआईसीआई बैंक नाइन हंड्रेड फिफ्टीन का लेवल इसे मार्क करके रखिए, नाइन हंड्रेड फिफ्टीन पे आज सपोर्ट लिया टुवर्ड्स एंड, नाइन हंड्रेड फिफ्टीन टूटेगा तो सेलिंग प्रेशर फ्रेश आएगा, नहीं तो नहीं आने वाला। और इसमें सेलिंग प्रेशर आएगा तो बैंक निफ्टी में भी आएगा, क्योंकि बैंक निफ्टी में इसका वेटेज ट्वेंटी फाइव परसेंट के आसपास है। कोटक आज अकेला पॉजिटिव बैंक था ये, सेवनटीन थर्टी, मतलब मेजर बैंक्स में सेवनटीन थर्टी का लेवल ध्यान रखिएगा, सेवनटीन थर्टी के नीचे आपको इसमें मोमेंटम डाउन साइड का देखने को मिल सकता है। एक्सिस बैंक क्या लेवल ध्यान रखना है, नाइन एट्टी के पास है ये, नाइन एट्टी के नीचे टूटता है तो नाइन फिफ्टी तक ये स्लाइड करेगा पोजिशनली धीरे धीरे, तो वो फिर क्या बैंक निफ्टी में प्रेशर भी क्रिएट करते रहेगा। अब रिलायंस कल तो शूट किया, आज वापस से डिप कर दिया है। ट्वेंटी थ्री हंड्रेड के नीचे जब तक है नेगेटिव बायस है, ट्वेंटी थ्री हंड्रेड के ऊपर निकलेगा तभी ये पॉजिटिव बायस में आएगा एंड निफ्टी में भी शॉर्ट कवरिंग क्रिएट करके देगा। बट इसके नीचे अगर है नेगेटिव बायस तो वो और कंटिन्यू हो सकता है, देखते रहिए धीरे धीरे, ठीक है। इन्फी थर्टीन सेवेंटी फाइव के नीचे हमने वीकनेस एक्सपेक्ट किया था, थर्टीन सिक्सटी फाइव तक गया, थर्टीन सेवेंटी के ऊपर है या नीचे है इस बेसिस पर डिसाइड करिएगा, और जैसा ये रहेगा वैसा ही ये निफ्टी में मूवमेंट क्रिएट करके देगा। आईटीसी, आईटीसी में कैसा था, हमने फोर थर्टी का लेवल डिस्कस किया था, फोर थर्टी के नीचे दो तीन बार टूटा, जब तक ये फोर थर्टी के नीचे है ना नेगेटिव बायस है, फोर थर्टी के ऊपर जाएगा तो ही अब पॉजिटिव मोमेंटम आने वाला है। यूएसडी आईएनआर मेरा जो बेस लाइन है एटी थ्री पॉइंट थ्री का है उसको नहीं क्रॉस कर पा रही है तीन दिन चार दिन से, जब इसको ये क्रॉस करेगा ना तो ही इसमें अपसाइड मूव मिलेगा एंड बाकी इंडेक्स में प्रेशर दिखाई देगा आपको, तो वो ध्यान रखिएगा। अब आते हैं कुछ अदर मेजर चार्ट्स पे। सो क्रूड का जैसा है कि सेवन थाउजेंड के नीचे हमने वीकनेस एक्सपेक्ट किया था, वीकनेस तो कंटिन्यू चल रहा है। नाउ मेरा मानना यह है कि जब तक ये सेवन थाउजेंड के ऊपर नहीं जाता इसमें फ्रेश बुलिशनेस नहीं आएगा, एंड अभी ना शॉर्ट साइड में प्ले करना इसको थोड़ा रिस्की है, तो सेवन थाउजेंड के ऊपर ही अपसाइड का मूव है, सेवन थाउजेंड के नीचे वीकनेस कंटिन्यूड रहेगा। गोल्ड ये पॉजिटिव चल रहा है एंड थैंकफुली मैंने सही टाइम पे इसमें थोड़ा बहुत डाला था, काफ़ी लोग मेरा मजाक उड़ा रहे थे उस समय, बट ठीक है कोई बात नहीं। सिक्सटी वन नाइन थ्री हंड्रेड इसके ऊपर ये फ्रेश बुलिश हो सकता है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा।